Hi beautiful soul family friends, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए और इस प्यारी सी फैमिली को और खूबसूरत बनाने के लिए। आज नवरात्रि का पहला दिन है फ्रेंड्स और हैप्पी नवरात्रि टू एवरीवन। आज का मैसेज बहुत स्पेशल है और आज के दिन जो माँ शैलपुत्री की पूजा होती है और इनकी तरफ से ये माँ दुर्गा का एक रूप है, शक्ति का एक रूप है और इनकी तरफ से आज हम देखेंगे हमारे लिए क्या मैसेजेस हैं। माँ शैलपुत्री फ्रेंड्स बहुत सारे you know जैसे प्योरिटी को प्योरिटी को डिनोट करती है, purity of thoughts, words and intentions. तो हमारे विचारों में, हमारे शब्दों में और हमारी मंशा में बहुत शुद्धता होनी चाहिए। अगर हम माँ शैलपुत्री की क्वालिटीज़ को धारण करना चाहते हैं तो बिल्कुल प्योरिटी के साथ जुड़ जाइए फ्रेंड्स। अपने थॉट्स को बिल्कुल प्योर बनाइए, किसी के प्रति कोई चालाकी नहीं, कोई मैनिपुलेशन नहीं। और देखते हैं माँ शैलपुत्री हमें क्या मैसेजेस देना चाहती हैं आज। तो फ्रेंड्स, आज माँ शैलपुत्री हमें बताना चाहती हैं कि ये जो वक्त है बहुत ही ब्लेस्ड होने वाला है और आज का यही मैसेज है आपके लिए कि आपके पास अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स आ रही हैं यहाँ पर फ्रेंड्स। और आपको ऐसा लगेगा जैसे अ, अरे क्या मैं ये डिज़र्व करती हूँ। आपकी you know आप आपके जितने आपने कभी सोचा होगा उससे शायद ये बढ़कर होगा। और ये जैसे आपको एकदम ही अ, अलग तरह की ग्रैटिट्यूड में लेकर जाने वाला है, क्योंकि आप इतने ब्लेस्ड फील करेंगे। You know unexpected जो अ, अगर हम यहाँ पे प्रॉस्पेरिटी की बात करें, फिनेंसेस की बात करें, मटीरियलिस्टिक वेल्थ की बात करें, तो अचानक से कुछ गुड फॉर्च्यून you know आपकी तरफ आ सकता है और आपको सक्सेस मिल सकती है। और इस वक्त जैसे मदर का मैसेज हमारे लिए है कि बिल्कुल अपने आप के you know vibrations पर वर्क करें इस वक्त फ्रेंड्स। प्योरिटी की मदर हैं तो बिल्कुल प्योर वाइब्रेशंस रखने को कह रही हैं, अपने इंटेंशंस को बिल्कुल प्योर रखें और बिल्कुल भी एक नेगेटिव थॉट को अपने दिमाग में बिल्कुल ना आने दें इस वक्त, क्योंकि आ, आपको जैसे आप देख सकते हो इस ब्रीद का कार्ड कितना ब्यूटीफुल कार्ड है और ये जैसे आपको कह रहा है कि आप रिलैक्स करिए, आपके पास सब कुछ आ रहा है, ठीक है, आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, आप वर्क करते रहिए। और ये जो ब्लेस्ड का कार्ड है वो जैसे एक डायरेक्शन में आप फोकस्ड रहिए, अपने गोल की तरफ फोकस्ड रहिए और जो ब्लेसिंग्स हैं उनको रिसीव करने के लिए बिल्कुल तैयार रहिए। तो सिर्फ अपने वाइब्रेशंस पर वर्क कीजिए फ्रेंड्स इस वक्त।
बहुत ब्यूटीफुल मैसेज है। तो अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स आपकी तरफ आ रही हैं और ये बहुत जल्द आती हुई दिखाई दे रही हैं। बहुत ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं फ्रेंड्स। आफ्टर ऑल कौन सी ब्लेसिंग्स आ सकती हैं? तो जैसे ये बर्ड्स नेस्ट और the karmic trench, Uriel and the Sphinx, तो एक हमारे पास मेजर अरकाना है और बाकी माइनर अरकानाज हैं। लेकिन ये कार्ड्स जैसे हमें बता रहे हैं you know friends कि कुछ नया क्रिएट हो रहा है। आ, आपकी लाइफ में आप जैसे आ, कुछ नया रिनोवेट कर रहे हैं या कुछ नया आप खोल रहे हैं, कोई नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कोई नया काम स्टार्ट कर रहे हैं और वो एक्सपैंड हो रहा है और आपको ऐसे रॉक सॉलिड सपोर्ट मिल रही है। ये जो फ्रेंड्स, ये जो मेजर आर्काना कार्ड है बहुत पावरफुल कार्ड है इस डेक का। और ये जैसे बता रहा है कि आप अकेले नहीं हैं, आप इस वक्त कुछ भी स्टार्ट कर रहे हैं फ्रेंड्स, आप एक फैमिली बिल्ड कर रहे हैं। और इसलिए ये नेस्ट का कार्ड हमारे पास आया है जो ये बता रहा है कि आपकी जो ये फैमिली है, जो सोल फैमिली से शायद आप मिलेंगे, कोई न्यू ट्राइब से मिलेंगे और कुछ अपने जैसे लोगों से मिलेंगे। और जो जो भी आप इस वक्त वो जो आप अपना फॉर्म कर रहे हैं, you know अपनी फैमिली को फॉर्म कर रहे हैं, ये एक रॉक सॉलिड सपोर्ट होने वाली है आपके लिए और ये बहुत लॉन्ग रन के लिए है फ्रेंड्स, क्योंकि आपने अपने जो कार्मिक डेट्स हैं वो क्लियर कर दिए हैं। तो माँ आपको हेल्प कर रही हैं आपके कार्मिक डेट्स को क्लियर करने में। और you know उस प्योरिटी के साथ देखिए यहाँ पे हमें बटरफ्लाई दिख रही है, ब्यूटीफुल सनलाइट दिख रही है। तो एक न्यू एनर्जी के साथ एक न्यू फैमिली को क्रिएट करिए, एक न्यू बिजनेस को क्रिएट करिए, कुछ नया क्रिएट करिए और उसमें जैसे मदर का आपको रॉक सॉलिड सपोर्ट मिलने वाला है, बहुत सपोर्ट मिलने वाला है। और भी हम कार्ड से क्लैरिफाई करते हैं कि ये कौन सी ब्लेसिंग्स हैं जो हमारे पास अनएक्सपेक्टेड आ सकती है। तो यहाँ पर आप न्यू पार्टनरशिप्स में जा रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे आपको इतनी सपोर्ट मिल रही है, you know जैसे माँ की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, तो आप एक न्यू पार्टनरशिप में जा रहे हैं, नए लोगों के साथ आप हाथ मिलाने वाले हैं और एक न्यू फ्लेम इग्नाइट होता है यहाँ पर। और देखिए आप ace of pentacles and ace of wands है, तो आपका पैशन जो है एक बार फिर वापस आ रहा है। You know जैसे मदर बोल रही हैं कि आपकी जो लाइफ जो बहुत नीचे चली गई थी आ, उसको ऊपर लेकर आइए। You know जो आप आपने अपने सपनों को कहीं पीछे छोड़ दिया था, तो अब जैसे रिलैक्स करिए, इस बार ऐसा कुछ नहीं रिपीट होने वाला जो पहले हुआ था, because आप अपने न्यू वर्जन में आ चुके हैं। और इस वक्त जो है एक ब्यूटीफुल नई शुरुआत हो रही है।
अब जो आपके पास है, आपके पास पहले से बेटर अंडरस्टैंडिंग है, आपने खुद को पहचान लिया है और आप बिल्कुल you know इस वक्त आपके अंदर कोई मैनिपुलेशंस नहीं है फ्रेंड्स, आप बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हैं और बिल्कुल अच्छे मोटिव्स के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो जो भी मेरे फ्रेंड्स इस वक्त अपने दिल में प्योरिटी रखकर आगे बढ़ रहे हैं तो उनके लिए बहुत ब्यूटीफुल न्यू शुरुआत आ रही है। और ये जो न्यू शुरुआत है आपकी एक सोल फैमिली को बिल्ड करने में हेल्प करेगी, आपको नए लोगों से मिलाएगी और आपके अंदर एक न्यू पैशन को इग्नाइट करने वाली है। और ये जो शुरुआत है ये आपको बहुत ह्यूज सक्सेस आगे जाके देने वाली है, क्योंकि आप अपने न्यू वर्जन में आ चुके हैं फ्रेंड्स। तो अपने बेस्ट सेल्फ को आगे रखने का वक्त आ गया है, क्योंकि हमारा बेस्ट सेल्फ जो होता है हमारा प्योरेस्ट सेल्फ होता है, जो बहुत ही प्यारा है फ्रेंड्स, जिसमें कोई छल कपट नहीं है, कोई नेगेटिव इंटेंशन नहीं है। और उस वर्जन को अब आप आगे रख करके बढ़ रहे हैं, काम कर रहे हैं और आप सक्सेस की तरफ जा रहे हैं। तो ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं माँ शैलपुत्री आपकी इस नई शुरुआत में आपके साथ हैं फ्रेंड्स, और अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स हैं ये आपके लिए। आपने सोचा भी नहीं होगा कि इस तरह की चीज़ें आपके सामने आ सकती हैं और वो आपके पास आ रही हैं। और आपको इस वक्त कोई स्ट्रेस नहीं लेना, कोई नेगेटिव इमोशंस में नहीं जाना है। आप बहुत पैशन के साथ और बहुत you know धैर्य के साथ दोनों को बैलेंस करते हुए आगे जा रहे हैं, क्योंकि आप अपने न्यू वर्जन में आ चुके हैं। और ये रीडिंग जो है बिल्कुल रेजोनेट करेगी आपके साथ फ्रेंड्स, अगर आप अपने आप को एक न्यू वर्जन में देखते हैं। तो बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ रहने के लिए। And more more love and light from Sonia.